नमस्कार, भारत माता की जय, वंदे मातरम। मैं वरुण बाबुल और आप देख रहे हैं GS news. Sunday live special interview में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं नौगछिया के काफ़ी मशहूर हो चुके हैं और पहली बार लाइव इंटरव्यू के माध्यम से इंटरव्यू में हमारे साथ हैं नौगछिया के योग गुरु योगाचार्य चंद्रिका प्रसाद। चंद्रिका जी, हार्दिक स्वागत है GS news के लाइव इंटरव्यू में।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको GS news Naugachia. आपके व्यवस्था को देखकर मैं बहुत प्रसन्न हूँ। पतंजलि परिवार आपका हार्दिक वंदन स्वागत करती है, कोटि कोटि प्रणाम करती है।
पहली बार आप लाइव इंटरव्यू में हैं, कैसा लग रहा है आपको?
GS news मैंने जब पहली बार आपके पास ये इंटरव्यू दे रहा हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आपने इस व्यवस्था को आगे बढ़ाया अपने क्षेत्र के लिए। तो हम चाहेंगे कि आगे आने वाले समय में आपका GS news बहुत दूर तक जाए और पूरे भारत ही नहीं पूरे विश्व में परचम लहरावे।
शुक्रिया, शुक्रिया। चंद्रिका जी, पहला सवाल हमारा है आपसे कि आप योग विधा में कैसे प्रवेश किए?
देखिए, मैं तो सबसे पहले सैन्य चिकित्सा सेवा में सेवा दे रहा था और मैं वहाँ पर रोगी के लिए मूल में सेवक था। रोगी की सेवा करते करते मुझे ऐसा लगा कि क्यों नहीं अपने क्षेत्र में जा कर के गांव-गांव तक, गरीब से लेकर अमीर तक योग की विधा से, आयुर्वेद की विधा से, स्वदेशी की चिकित्सा की विधा से, प्राकृतिक चिकित्सा की विधा से मैं इस कार्य को किन्हीं व्यवस्था के साथ जुड़कर करूं। तो मैंने प्रण किया कि अधिक वह मुझे व्यवस्था मिल जाए तो मैं इस व्यवस्था को गांव तक फैलाऊंगा। तो आगे मैं पतंजलि परिवार में आने के समय कुछ व्यवस्था को मैंने देखा कि पतंजलि के परम पूज्य स्वामी रामदेव जी महाराज, जिन्होंने एक व्यवस्था को आगे बढ़ाने के लिए संकल्प लिए कि मुझे एक व्यक्ति का चुनाव करना है और उस व्यक्ति के लिए आह्वान उन्होंने किया, तो मैं सैन्य चिकित्सा सेवा में रहते हुए भी मैंने अपने को योगदान दे दिया और अपनी नौकरी को छोड़ करके पतंजलि में जुड़ करके आज 2004 से सेवारत हूँ।
जी, क्या बात है। अ, सर, आप योग में आने से पहले क्या करते थे?
योग में आने से पहले सबसे पहले तो आप जानते ही हैं कि मैं अभी थोड़ी देर में मैं बताया था कि मैं भारतीय सेना चिकित्सा सेवा में सेवा दे रहा था और उस सेवा से जुड़ करके मैंने इस योग को आगे बढ़ाने का संकल्प लिया।
जी। जी। और अच्छा, एक चीज, आप सैन्य चिकित्सा सेवा में कर ही रहे थे तो फिर आपको योगा में आने की इच्छा क्यों हुई?
मैंने वहां देखा कि एलोपैथ चिकित्सा एवं गांव तक पहुंचाने के लिए एलोपैथ चिकित्सा उतनी कारगर नहीं हुई जितनी कि हमने योग को फ्री चिकित्सा के रूप में अपनाया। मुझे कमर में दर्द काफ़ी था और मैं एरी और घुटना के बीच में साइटिका का लक्षण पूर्ण रूप से हो गया था, जिसमें कि हमने उसको जब अपनाया तो मुझे सेना चिकित्सा सेवा में ही मुझको लेके गया कि आपका यह ऑपरेशन होगा। मैंने उस ऑपरेशन को तिजांजलि दिया और मैंने परम पूज्य स्वामी जी के नुस्खे को अपनाया, उनके अभ्यास को अपनाया। आज मैं पूर्ण रूप से स्वस्थ हूँ। जब स्वस्थ हुआ तो मैंने कहा कि अब जब मैं स्वस्थ हुआ हूँ तो मैं अपने क्षेत्र को भी स्वस्थ करूँगा। ये मेरा प्रण रहा।
एक मैं विशेष जानकारी देते चलूं आप सबों को कि अगर आप लाइव इंटरव्यू देख रहे हैं तो जल्दी से जल्दी वीडियो को शेयर कर दीजिए और अपने लोगों यानी आपके जो अपने लोग हैं वो जुड़ें। और आज मैं बताते चलूं कि योगाचार्य से आप सीधे सवाल और अपनी समस्या को पूछ सकते हैं और हमारे कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं, हम वहां से भी आपके प्रश्नों को उठाएंगे। और एक विशेष जानकारी दे दूं कि जिस तरह से हमारा पिछले एपिसोड, एपिसोड पांच से शुरुआत की गई है कि हम एक अपने पाठक को उपहार से सम्मानित करेंगे जो सबसे ज्यादा एक्टिव थे, तो पिछले और इस बार दोनों मिलाकर एक साथ ही इसकी घोषणा की जाएगी। और आप सबों से निवेदन है कि अगर आप पहली बार लाइव इंटरव्यू देख रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम लोगों का एक आपका व्यूवर ऑफ the day इस इंटरव्यू में जो सबसे सक्रिय पाठक रहेंगे, जो शुरू से अंत तक हमारे लाइव इंटरव्यू में रहेंगे, सबसे ज्यादा कमेंट और शेयर करेंगे, उनको हमारी टीम की ओर से उनका एक चयन किया जाएगा और उसके बाद उन्हें पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। एक सवाल जो सवाल का तो दौर चलता रहेगा चंद्रिका जी, एक सवाल आया हुआ है कमेंट बॉक्स में अभी कि सोनू पाल लिखते हैं कि पेट निकलने से कैसे छुटकारा पाए। सवाल चलता रहेगा लेकिन एक बीच आया है तो ये थोड़ा आवश्यक है। जी
देखिए, सबसे पेट निकलने की समस्या जो होता है वह आहार चिकित्सा से होता है और आहार चिकित्सा जब तक कंट्रोल मनुष्य मानव व्यक्ति नहीं करेगा तब तक उनका पेट की जो बीमारी है वो जड़ मूल से समाप्त नहीं होगा। लेकिन योग प्रतिदिन यदि आधा घंटा कपालभाति, अनुलोम विलोम आधा घंटा करेगा और साथ में गर्म पानी और गौमूत्र लेगा और मेदोहर वटी दो दो गोली सुबह दो गोली शाम खाली पेट चबा करके और त्रिफला गुग्गुर दो गोली सुबह दो गोली शाम खाएगा तो पूर्ण रूप से उनका मोटापा भी घटेगा और साथ में जो पेट की जो चर्बी बढ़ा है वो भी घटेगा। और उसके साथ हम सर्वकल्प क्वाथ और लिव अमृत एडवांस अभी हमारे पास उपलब्ध हो गया है, उसको खाने से पक्का ठीक होगा। ये परम पूज्य स्वामी जी का पूर्ण संकल्प है और पूर्ण आशीर्वाद।
सर कहते हैं कि करें योग रहें निरोग, ये पंक्ति जो है पतंजलि की है, इसको मतलब आप आम लोगों तक कैसे समझाते हैं इस पंक्ति को?
देखिए, सबसे पहले तो सुबह उठ के योग की विधा को अपनाने के लिए दिनचर्या को अपनाना पड़ता है और उसमें दिनचर्या में सबसे मूलभूत चिकित्सा में आता है आपको शौच एवं आपका खासकर स्नान ध्यान के साथ फिर योग की प्रक्रिया शुरू करते हैं। सबसे पहले हम शुरू करते हैं आपको योग की प्रक्रिया को बताने के लिए। नदी नाला किनारे के पास जाकर के मूल रूप से योग की विधा को यदि सही ढंग से सीखेगा तो वह बहुत ही सुंदर बीमारी से मुक्त होगा। दूसरा, आप धर्मशाला हो या विद्यालय हो, महाविद्यालय हो, उस परिसर में जाकर के एक बिछावन लेकर के कोई करे ना करे, खुद भी करेगा तो वह स्वस्थ होगा। इस विधा को हम करें योग रहे निरोग, यानी जो रोज करेगा योग वह रोज रहेगा निरोग, जो नहीं करेगा योग अभी के वातावरण में वह रोगी रहेगा, मूल रूप से निरोगी नहीं हो सकता।
क्या बात है। और इसके साथ ही हम बताते चलें कि अब हमारी जो है फोन कॉल्स सेवा वो शुरू हो चुकी है और हमारा नंबर है संतानवे जीरो अंठानवे चौरानवे एक सौ चौरानवे, nine seven zero nine eight nine four one nine four. और इस पर आप फोन करके सीधे आज हमारे साथ योग गुरु चंद्रिका प्रसाद हैं, उनसे आप अपने समस्या के बारे में पूछ सकते हैं और आप जानकारी लाइव के माध्यम से ले सकते हैं। सर, एक सवाल है कि आप नौगछिया आए और योग की शुरुआत किए, योग सिखाना, तो इसके बीच का कैसा संघर्ष समय रहा?
देखिए, पहले तो मैं जब सैन्य चिकित्सा सेवा से जब हम परम पूज्य स्वामी जी के पास पहुंचे तो मुझे जयपुर से सीधा भागलपुर क्षेत्र का मुझे संगठन का एक प्रभारी बनाया गया और प्रभारी के दौरान हमको मूल रूप से संकल्प दिलाया गया कि आप गांव तक इस विधा को पहुंचाएंगे तभी मैं इस प्रभारी को स्वीकार करूंगा। तो मैंने कहा कि इस प्रभारी को स्वीकार करने के लिए स्वामी जी मुझे तो कुछ नहीं चाहिए, मुझे ये चाहिए कि गांव तक लोग स्वस्थ हो जाए, वो मुझे आशीर्वाद केवल दीजिए। परम पूज्य स्वामी जी ने मुझे आशीर्वाद दिया और वहां से मैंने 2008 में जब मैंने यहाँ पर स्टार्ट किया तो मैंने सबसे पहला कार्यक्रम तिनटंगा दियारा, जो आप गंगा नदी के किनारे देख रहे हैं, भीमदास टोला एवं झल्लूदास टोला, उस प्रांगण मैंने शुरू किया था। हजारों हजारों के भीड़ में लोग पहुंचे और मैं अपने घर से अढ़ाई बजे निकल करके लोगों को जगाने का प्रयास किया। चार बजे उठा करके पाँच बजे किसी तरह एक चौकी लगा करके अपने से एक बांस लगा करके, दो बांस लगा करके, तीन बांस लगा करके, अपने पैसे से खर्चा करके एक माइक की व्यवस्था करके लोगों को मैंने उस विधा को शिक्षा दिया। और उस विधा को जब शिक्षा दिया तो हम आगे बढ़ते हुए आज दिन तक यह कार्रवाई को करते हुए आ रहे हैं।
क्या बात है, लाजवाब, बहुत ही बिल्कुल प्रसन्नचित और काफी विश्वास के साथ जवाब दे रहे हैं। यही एक योगा की सबसे बड़ी कला है जो आप में है। अच्छा, एक कमेंट है, ये पूछना पूछ रहे हैं अमित कुमार सिंह की हार्ट रोगियों को कौन से तेल का सेवन करना चाहिए, क्योंकि अलग अलग तरह के तेल हैं। जी,
अभी पूरे भारतवर्ष में जो तेल की समस्या आ रही है उसमें सबसे बड़ी समस्या है आपको पाम ऑयल तेल की। जो पाम ऑयल तेल जो है वह तेल बहुत ही नुकसान है अपने मानव के लिए, ताकि उस तेल में कुछ भी नहीं है विटामिन्स, और कम खर्च में लोग चाहता है कि मैंने लोगों को खिलाऊं, लेकिन उससे पेट की रोग की समस्या ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ेगी। तो उस समस्या को दूर करने के लिए सबसे पहले आप पतंजलि के आहार चिकित्सा को अपनाएं और स्वदेशी आहार को अपनावें। सुबह गर्म पानी पिएं और साथ में सर्वकल्प क्वाथ पतंजलि का आता है, उसको सुबह शाम लें, आपको पूर्ण लाभ मिलेगा।
तो कौन से तेल, तेल के बारे में पूछ रहे हैं?
सॉरी, हमने कहा कि तेल के बारे में, जहां तक सवाल है हृदय रोग के तेल के बारे में, तो तेल आप सबसे अच्छे अपनी घर का तेल, यानी जो घर में आप उपजाते हैं उस तेल का आप प्रयोग करें, या तो पतंजलि के तेल को प्रयोग करें कि उसमें शुद्ध बना हुआ है और हार्ट अटैक के लिए यह रामबाण दवाई है।
जी जी, क्या बात है। अगला सवाल है, अगला प्रश्न पूछते हैं जीवेश कुमार की बाल झड़ने से रोकने के लिए क्या करना चाहिए?
बाल झड़ने को रोकने के लिए सबसे बड़ी समस्या अभी आ रहा है, उसको मैंने फेस भी कर रहा हूं, जिसमें कि आंवला 300 ग्राम, बहरा 200 ग्राम, 100 ग्राम हरित की चूर्ण का इस्तेमाल सुबह गर्म पानी के नहीं बल्कि शहद के साथ एक चौथाई चम्मच शहद और एक चम्मच त्रिफला को लेकर के आप लें, उसको मिला करके आधा घंटा के बाद गर्म पानी पिएं, कम से कम एक गिलास, और रात में कम से कम तेल का इस्तेमाल करें जिसका नाम है दिव्य केश तेल। और ये जो आप देख रहे हैं इसको रोजाना आप नाखून को रगड़ें और साथ में ज्यादा से ज्यादा तनाव मुक्त जीवन व्यतीत करें, हंसते रहें, मुस्कुराते हैं, जैसे हमारे बाबुल जी हंसते रहते हैं और मुस्कुराते रहते हैं।
जी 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 बिल्कुल, नहीं नहीं
मैं चाहूंगा कि आप लोग भी मुस्कुराएं और बाल झड़ने की समस्या जो आपका हो रहा है, कोशिश करें कि काली मिट्टी अपने गांव के देहात के अंदर बहुत है, उस काली मिट्टी को 24 घंटा पहले आप जमीन में, जमीन के लिए कटोरा में रखें और उसको फूलने दें और फूलने के बाद 24 घंटा के बाद उस बाल में लगावें, आपका बाल शत प्रतिशत ठीक होगा। और साथ में अनुलोम विलोम प्राणायाम, लंबी गहरी श्वास बाएं से लें और दाहिने से छोड़ें। दूसरा कपालभाति, कपालभाति आधा घंटा करें, अनुलोम विलोम आधा घंटा करें और सूर्य नमस्कार कम से कम 5 मिनट से लेकर के 10 मिनट करें, 100% बाल का रिजल्ट मिलेगा। ये मेरा आजमाया हुआ है, और अंकुरित आहार जरूर खाएं।
क्या बात है। एक राजीव यादव हैं, वो लिखते हैं कि हाइट कैसे बढ़ाएं, और एक वीर सिंह राणा है, उनका सवाल है कि बाल सफेद होने के उपाय बताएं सर।
ये जो बाल सफेद हो गया है तो उससे बचने का।
बाल सफेद होने का सबसे बड़ा कारण अभी बाल बच्चे जो मोबाइल को दो बजे तक देख रहे हैं, उस मोबाइल को आप कंट्रोल करें, रेडिएशन उनके माइंड में जा रहा है और उस रेडिएशन से बचने के लिए अपने को आप दूर रखें, काम का बात करें मोबाइल से, लेकिन 24 घंटा मोबाइल का इस्तेमाल ना करें, उससे बाल सफेद होने का कारण बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। साथ में आप अंकुरित आहार लें और मैंने आपको कहा कि दिनचर्या सबसे पहले सुधारें ताकि साढ़े सात बजे भोजन नाश्ता करें, अंकुरित आहार, उसमें थोड़ा सा नब्बे ग्राम मूंग लें, दस ग्राम मेथी लें और साढ़े बारह बजे भोजन करें, साढ़े सात बजे खाना, साढ़े छह बजे खाना खाएं और ठीक साढ़े नौ बजे आप सोएं, नौ बजे दूध पी लें, साढ़े नौ बजे सोएं, साढ़े तीन बजे जगें और नित्य क्रिया करके चार से पांच योग करें और इसमें सर्वांग आसन के साथ साथ शीर्षासन बहुत ही अनिवार्य है।
क्या बात है, लाजवाब और बहुत शानदार तरीके से। अगला सवाल है, अखिल कुम अखिल कुमार लिखते हैं कि घुटने दर्द के लिए कौन सा तेल का उपयोग करें? डॉक्टर साहब
घुटना दर्द के लिए सबसे पहले पतंजलि में पिरांतक तेल और दिव्य धारा का इस्तेमाल आप सुबह नीचे से ऊपर मालिश करें और सूक्ष्म व्यायाम कम से कम 40-50 से लेकर के 100 बार जरूर करें। और हमारे पास घुटना दर्द के लिए बहुत ही अच्छी दवाई स्वामी जी ने अभी उपलब्ध करा दिया है, पीरानिल गोल्ड के साथ साथ पिरांतक तेल और दीप धारा का इस्तेमाल करें, आप जरूर स्वस्थ होंगे।
क्या बात है, लाजवाब तरीके से डॉक्टर साहब आज जो हमारे साथ, सॉरी योगाचार्य जी हैं और बिल्कुल ही आसान और बिल्कुल ही अपने भाषा में और बिल्कुल आसान भाषा में वो आपके प्रश्नों का उत्तर दे रहे हैं। मैं आपको बताते चलूं कि फोन लाइन भी हमारी शुरुआत हो चुकी है, यानी फोन लाइन भी हमारा लाइन पर है, जिसका नंबर है संतानवे जीरो अंठानवे चौरानवे एक सौ चौरानवे, nine seven zero nine eight nine four one nine four. आप इस पर कॉल कर सकते हैं और सीधे सवाल पूछ सकते हैं। सर, एक सवाल हमारा है कि आ, मतलब आप सुदूर दियारा, जिसे आपने चर्चा की तिनटेंगा दियारा के, और भी बहुत सारा जो है दियारा क्षेत्र है या कोसी का एक पटे, वहां आपने कैसे योग को पहुंचाया, आपका दिनचर्या कैसे था?
देखिए, मेरा दिनचर्या तो बहुत ही सुंदर था। मेरा टाइम उठने का तीन बजे था और तीन बजे हम उठते थे और ठीक साढ़े तीन तक हम नित्य क्रिया कर लेते थे और साढ़े तीन बजे हम अपने मोटरसाइकिल में एक छोटा सा, मेरे पास एक माइक का सिस्टम था, मैंने उसको बांध लेता था और सबको भारत देश के लिए मैंने मेरा रंग दे बसंती चोला को लगा करके और मैंने उस गांव तक पहुंचता था। वहां पर हमने कोसी दियारा बेल्ट में हमने ढोलबजा दियारा को पहले मैंने लिया, उसके बाद भटगामा को लिया, उसके बाद हमने कदवा को लिया। काफ़ी संख्या में लोगों ने लाभ लिया है और आज तक उस लाभ को लोग जान रहा है कि पतंजलि परिवार ने या पतंजलि सेवा जो हमको मिला है वह निःशुल्क के रूप में, मैंने आज दिन तक किसी से एक रुपया का भी सौगात के रूप में नहीं लिया, मैंने दिया है, लिया नहीं है कुछ। इसलिए मैं अपने को दिनचर्या के रूप में अपनाने के साथ साथ पाँच बजे मैंने सुबह राइट जा कर के योग की विधा को गांव में सिखाता था और दिन में वहीं रहता था, दिन में निःशुल्क चिकित्सा बताता था। शाम को भी मैंने योग शिविर लगाता था। महिलाओं की भीड़ काफ़ी रहती थी, साथ में बच्चों की भीड़ रहती थी, युवाओं की भीड़ रहती थी, वृद्धों की भीड़ रहती थी और हजारों हजारों संख्या में लोगों को बीपी, गैस, कब्ज, घुटना का दर्द, कमर दर्द था और मिर्गी का इतना शिकायत था। मैंने योग से छह दिन के अंदर कम से कम 60 से 70 प्रतिशत इलाज हमने योग से किया और निःशुल्क किया।
क्या बात है। अभी है जो कुमोद कुमार, इससे पहले एक सवाल था, राजीव यादव लिखते हैं कि हाइट कैसे बढ़ाएं, और उसके बाद अगला है टीपू कुमोद यादव लिखते हैं कि अभी गला प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रहा है, इसके लिए सुधार कैसे?
सबसे पहले मैंने तो हाइट बढ़ाने के लिए कहूँगा कि आप ताड़ासन जो होता है, मैं ताड़ासन आपको करके भी बाबुल जी बताता हूँ ताकि ये ये आप सबको बता सकते।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हमारे थोड़ा सा हमारे कैमरामैन से निवेदन है कि थोड़ा कैमरा को कंट्रोल करें।
और ये ताड़ासन जरूर हमारे युवाओं के लिए बहुत ही सुंदर आसन है ये।
और
और ये व्यायाम जो है यदि लोग रोज करें तो लंबाई जरूर बढ़ता है। साथ में एक अश्वगंधा चूर्ण को आप सुबह एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम खाना खाने के बाद लें दूध के साथ, और पॉजिटिव चिंतन करें, निगेटिव नहीं। और आजकल वातावरण से दूर रहें, इस वातावरण से लोग नाजुक हो रहा है, धीरे धीरे बीमारी बढ़ रहा है, इसलिए अश्वगंधा चूर्ण खाएं और साथ में योग करें ताड़ासन, आपका लाभ होगा, खासकर लंबाई की वृद्धि होगी।
धन्यवाद। बिल्कुल एकदम आजमाया हुआ एकदम तरीका आप लोगों के बीच आज के इस लाइव इंटरव्यू में कि आप लाइव में आपको करके दिखा रहे हैं। हालांकि ये इंडोर और कमरे के अंदर का ये लाइव एपिसोड चल रहा है शोरगुल के कारण और सब के कारण, इसलिए मैं ज़्यादा योग स्टेप आप लोगों के बीच नहीं दिखा सकता या उन्हें मैं अनुरोध नहीं कर सकता। अगला सवाल है सर कि टीपू सिंह लिखते हैं कि कमर दर्द रोकने का उपाय बताएं। कमर दर्द लोगों में
कमर दर्द के लिए बहुत ही सुंदर आसन है जिसका नाम है मरकटा आसन। और मरकटा आसन करके मैं वैसे यहाँ तो दिखा नहीं सकता, लेकिन मरकटा आसन आप आ करके मेरे से आप सीख सकते हैं।
जी जी नहीं,
और मैं यदि आप लोग चाहिएगा तो मैं 10, 20, 50, 100 आदमी जुटाने के क्रम में मैं आपको बता भी सकता हूँ। मरकटा आसन करने से कमर का दर्द पक्का ठीक होता है। यदि जो लोग रोज करेगा तब ठीक होगा, ऐसे कहने से ठीक नहीं हो सकता है। इसमें मूल में सूक्ष्म व्यायाम और मरकटासन अद्भुत चिकित्सा है।
क्या बात है। एक बड़ी समस्या भी डॉक्टर साहब है जो लगातार फैलती जा रही है, और हमारी एक वाटिका है शकुंतला सोना सिंह, वो लिखती हैं कि किडनी स्टोन का दवाई बताएं। आजकल किडनी स्टोन काफी रफ्तार में, तेजी रफ्तार में बढ़ता जा रहा है।
बहुत ही सुंदर बात आपने बाबुल जी GS news से पूछ रहे हैं हमसे। मैं बहुत प्रसन्न हूं कि आपने एक ये और बहुत ही
ये लोगों के सवाल हैं आपके लिए, लगातार ये मैं आपको दिखाते चलूं कि बिल्कुल ये सवाल आपके लिए डॉक्टर साहब पूछे जा रहे हैं हमारे पाठक।
बहुत ही अच्छा लग रहा है हमको कि आपने एक समाज हित के लिए अपने बहुत बड़ा काम ही कर, कर रहे हैं, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है।
जी जी।
किडनी के रोगी जो परेशान है वह सबसे ज़्यादा परेशानी है आपका खान पान से, और साथ में पानी पीने की समस्या बहुत ज़्यादा है। इसलिए हर व्यक्ति से मैं कहूँगा कि आप पानी जरूर पिएं सुबह और दोपहर शाम, कम से कम चार से छः लीटर पानी जरूर पीना चाहिए। और किडनी के लिए मूल दवाई बहुत ही सुंदर पतंजलि आरोग्य केंद्र नौगछिया में आपको मिलेगा। अश्मरी हर क्वाथ, वृक्क दोषहर क्वाथ और साथ में अश्मरी हर रस काढ़ा बना करके उसमें दो ग्राम डालें और वृक्क दोषहर वटी और अश्मरी हर रस जो है वह बहुत ही सुंदर दवाई है। आप एक बार इस्तेमाल करें, तीन महीने में किडनी में जो पत्थर है वो जड़ मूल से समाप्त होगा। और ये कपाल भाती और अनुलोम विलोम आधा आधा घंटा जरूर करें, बहुत ही सुंदर यह दवाई है। परम पूज्य स्वामी जी का पूरे भारत नहीं पूरे विश्व के लिए यह दवाई उपलब्ध है पतंजलि आरोग्य केंद्र नौगछिया में।
एक हमारे GS news के मैं बता दूं कि जो हमारे टॉप फैन हैं उनके नाम के साथ टॉप फैन लगा हुआ रहता है और टॉप फैन है रितेश कुमार। ये लिखते हैं कि प्रतिदिन सर दर्द करता है, सर दर्द से छुटकारा कैसे पाए?
बहुत ही सुंदर आपने प्रश्न किया है। सर दर्द सबसे पहले मेघावटी पतंजलि आरोग्य केंद्र में उपलब्ध है। दो गोली सुबह, दो गोली शाम, खाना खाने के बाद चबाकर सुसुम दूध के साथ लेने से आपका सिर दर्द जड़ मूल से समाप्त होगा। और अनुलोम विलोम कम से कम आधा घंटा और भ्रामरी कम से कम बाईस बार। लगातार करने से आपका बीमारी जड़ मूल से समाप्त होगा। और सुबह सुबह कम से कम देसी घी का हलवा, पतंजलि में हलवा के लिए भी सूजी बहुत सुंदर आ गया है और पतंजलि में शुद्ध गाय का घी भी आ गया है, देसी गाय का। उस घी से हलवा बना करके सुबह चार बजे खाएं, आपका सिर दर्द जड़ मूल से समाप्त हो जाएगा। लेकिन अनुलोम विलोम प्राणायाम और भ्रामरी प्राणायाम अनिवार्य है।
क्या बात है, बहुत लाजवाब। एकाएक प्रश्न आते जा रहा है, एकदम लगातार बौछार है। लग रहा है जैसे हमारे योगाचार्य के लिए लोग जिस तरह से विज्ञापन चल रहा था, प्रचार चल रहा था, लोग पहले से ही तैयार थे कि आज एकदम सवाल की एकदम जड़ी एकदम लड़ी लगा देना, एकदम लगातार सवाल चल रहे हैं। एक सवाल है जो हमारे भी लिस्ट में हमारी टीम ने भी तैयार की है, वो है, और वही सवाल लिखते हैं दीपक यादव। ये लिखते हैं कि पेट के गैस से पूरा परेशान है सर। ये गैस एक बहुत बड़ी समस्या होती जा रही है, कहा जाता है हर परिवार में गैस। ये हमारे टीम ने भी जो प्रश्न तैयार किया है डॉक्टर साहब योगाचार्य जी, तो उसमें जो है वो लिस्ट में एकदम है कि मतलब टीम के लोग भी चाहते हैं कि ये सवाल आप बिल्कुल बताएं और इसके दोनों उपाय बताएं, पतंजलि के साथ भी और बिना परिवार में भी रहकर, बिना पतंजलि का उपयोग अगर नहीं सामान हो या उपलब्ध नहीं हो, पैसे नहीं हो, हर तरह के लोग हैं, ग्रामीण क्षेत्र है, तो वो कैसे इससे निजात पाएं गैस से?
गैस का मूल कारण है, अभी आपको मैंने पहले भी बताया था, आहार। और आजकल व्यक्ति साढ़े सात बजे जो हमने नाश्ता के लिए लगातार आज सोलह वर्ष से हम अपने क्षेत्र में लोगों को बता रहे हैं कि साढ़े सात बजे आप नाश्ता जरूर करें, लेकिन वह नाश्ता समय से नहीं हो पाता है। कोई व्यक्ति बारह बजे खाता है, कोई व्यक्ति दस बजे खाता है, कोई व्यक्ति तीन बजे खाता है। मैं सभी भाइयों बहनों से अनुरोध करूंगा कि आप साढ़े सात बजे नाश्ता कुछ ना कुछ जरूर ले लें और साढ़े बारह बजे भोजन जरूर ले लें और ठीक साढ़े छः बजे खाना जरूर खा लें और नौ बजे दूध में एक हल्दी डाल के जरूर पी लें। साढ़े नौ बजे सो जाएं और साढ़े तीन बजे आप जग जाएं। साढ़े तीन से चार नित्य क्या करें और उसमें खासकर गर्म पानी फूक फूक करके जरूर पिएं और शौच जाएं और शौच आने के बाद मुँह हाथ धोएं और योग जरूर करें। और योग तो फ्री की चिकित्सा है, इसमें कोई पैसा तो लगता नहीं, इसमें गरीब हो चाहे अमीर हो सबके लिए चिकित्सा बहुत अच्छा है। जिसमें आपको कहूंगा कि कपालभाति मूल प्राणायाम है, एक मिनट में साठ बार करेंगे, पांच मिनट में तीन सौ बार होता है और तीस मिनट में कम से कम अठारह सौ बार होता है। जो व्यक्ति अठारह सौ बार करेगा गारंटी के साथ गैस कब्ज का छुटकारा मिलेगा। और ये तो फ्री का ट्रीटमेंट हुआ। यदि आप पतंजलि की चिकित्सा लेना चाहते हैं तो आप सर्वकल्प क्वाथ, कायाकल्प क्वाथ और आरोग्यवर्धनी वटी, उदरामृत वटी, चित्रकादि वटी, पुनर्नवादि मंडूर और पुनर्नवारिष्ट कुमरिया सब लगातार इस्तेमाल करें। तीन महीने में गैस और कब्ज मूल रूप से समाप्त होगा। और ये भी आप नहीं कर सकते हैं तो जमाइन को रात में शक्कर के साथ यानी गुड़ के साथ आप खाने के बाद ले लें, मिला करके कम से कम पांच ग्राम अजवाइन, यानी हम लोग उसको क्षेत्र भाषा में जमाइन कहते हैं। आप अजवाइन को खासकर पांच ग्राम और शक्कर को कम से कम पांच ग्राम मिला करके खाना खाने के बाद ले लें और अपने आहार चिकित्सा को सुधार करें। यही गैस की मूल दवा है।
क्या बात है, बहुत ही एकदम आसान तरीके से, एकदम आसान भाषा में समझा रहे हैं आज हमारे साथ लाइव इंटरव्यू में। और हम बताते चलें कि अगर आप फोन कॉल कर अपनी समस्या बताना चाहते हैं, सुझाव लेना चाहते हैं, तो हमारा फोन लाइन भी बिल्कुल एक्टिव है, जिसका नंबर है संतानवे जीरो अंठानवे चौरानवे एक सौ चौरानवे, nine seven zero nine eight nine four one nine four. या फिर आप कमेंट बॉक्स में लिखें, जो सीधे हमारे साथ जो योग गुरु हैं उनको सीधा आपका सवाल जाएगा और उनका जवाब आप लाइव में देख सकते हैं। एक कमेंट ये सवाल है सौरभ ठाकुर है रामजादे आईडी से, उन्होंने लिखा है कि मोटापा कम करने के उपाय। मोटापा भी काफी बढ़ते जा रहा है, हम भी इसमें धीरे धीरे पकड़ में आ रहे हैं।
वैसे आपको तो हम सुधार कर ही देंगे, आपके लिए तो कोई चिंता ही नहीं है।
जी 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 जी
जीएस टीम में जितने भी भाई बहन हमारे काम कर रहे हैं, मैंने उसको स्वास्थ्य संबंधित जो टिप्स दिए हैं और बहुत दिन से आपको टिप्स दे रहे हैं।
शुक्रिया जी, welcome जी,
आप तो बाबुल जी बहुत ही सुंदर लग रहे हैं, पहले से काफ़ी अच्छे हुए हैं और हमारी बहन जी भी अभी जुड़ गई हैं और हमारे बाबा भी सामने हैं।
<laughs> क्या बात, क्या बात, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
मैं सबको कोशिश करूंगा कि हमारे पूरे क्षेत्र में मीडिया से जुड़े हुए जितने भाई बहन हैं, समाज हैं, उनको मैंने पूर्ण रूप से चिकित्सा अच्छा बनाऊंगा ताकि वह दुनिया को अच्छा बात बता पाए। अब रही जहाँ की मोटापा वाली बात, मोटापा तो मैंने बार बार इस बार को दोहरा रहा हूँ, बात को दोहरा रहा हूँ कि ये चिकित्सा जो है खासकर आहार को लेकर के मोटापा लोगों का बढ़ रहा है। लेकिन मोटापा के लिए आपकी दवाई योगिंग जॉगिंग कम से कम पांच मिनट स्वामी जी का प्रतिदिन लोगों को करना चाहिए और सूर्य नमस्कार कम से कम पांच मिनट और साथ में कपालभाति आधा घंटा, अनुलोम विलोम आधा घंटा, गौधन अर्क चार चम्मच दवा चार चम्मच गर्म पानी के साथ सुबह खाली पेट लें और कायाकल्प क्वाथ और त्रिफला चूर्ण को मिला करके सम मात्रा में काढ़ा बना के पिए। मेदोहर वटी दो दो गोली सुबह शाम लें, त्रिफला गुल गुग्गुल को सुबह शाम दो दो गोली लें और कपालभाति को अनिवार्य कर लें। जो मैंने आपको प्राणायाम बताया है, आप तीन महीने में मोटापा से छुटकारा पाएंगे, आपका शरीर होगा हल्का, आप होंगे प्रसन्न, व्याधियों से होंगे मुक्ति। यह हमारे GS NEWS का सवाल।
कि क्या बात, क्या बात है, लाजवाब। और बहुत ही अनोखे अंदाज में देखिए, कहते हैं कि हंसने के लिए जरूरी नहीं है कि जोक्स होता है, आप चाह लें तो मुस्कुरा दें। बिल्कुल। और डॉक्टर साहब, लगातार सवालों का दौर चल रहा है, एकदम एक्सप्रेस वे की तरह, बुलेट ट्रेन की तरह सवाल आ रहे हैं और आप भी मतलब दोनों जैसे कह रहा है, मानो लगता है क्रिकेट मैच हो और आप दोनों हाथ से बैटिंग कर रहे हैं स्ट्राइक और नॉन स्ट्राइक पर। एक है जो वीर सिंह राणा है, ये लगातार कमेंट में लिख रहे हैं कि जांग के पास, जांग के मांस घटाने का मतलब समाधान सर बताएं। हम तो सवाल सवाल नहीं समझ पा रहे हैं, ये आपकी भाषा स्वास्थ्य संबंधी है तो आप समझ।
देखिए, सबसे पहले यदि वह जांघ की जो समस्या है वह सूक्ष्म व्यायाम हमारे पास बारह सूक्ष्म व्यायाम है हमारा पैर वाला और हाथ वाला, जो कि मैंने अभी इस इंटरव्यू में नहीं बता सकता, लेकिन मैंने कहूँगा कि एक बार वो बच्चे हमसे मिल ले और मैं उनको सूक्ष्म व्यायाम के बारे में पूर्ण रूप से बताऊंगा। साथ में जहाँ तक जांघ की मोटाई है, उस मोटाई को ठीक करने के लिए हमारे पास सूक्ष्म व्यायाम बहुत ही अच्छी दवाई है और साथ में मेदोहर वटी और गोधन अर्क बहुत अच्छी दवाई है। ये लगातार करेंगे उनका रिजल्ट मिलेगा। और खास में पांच मिनट मैंने जो योगिंग जॉगिंग की बात कहा है, सूर्य नमस्कार की बात कहा है, साथ में कपालभाति की बात कहा है, मूल में कपालभाति आधा घंटा लोग कर ले, हंड्रेड परसेंट चिकित्सा का समाधान है।
क्या बात है, लाजवाब। और इसी बीच एक कमेंट है दिलीप कुमार, तो बाबा सर दर्द, तो मैं बताते चलूं कि सर दर्द के बारे में अभी तुरंत चर्चा हुई, आप वीडियो लाइव वीडियो को देखें और इसके बाद जो है जब ये इंटरव्यू समाप्त हो जाएगा, चूंकि यह लाइव चल रहा है तो ये वीडियो फिर से हमारे पेज और यूट्यूब चैनल पर अपलोड रहेगा, आप उसे जाकर दोबारा देखें, पूरा वीडियो रहेगा, उसमें सभी जो प्रश्न पूछे गए हैं उनका समाधान का वो बिल्कुल स्पष्ट रूप से इन्होंने समाधान कर दिया है और आप आसान से आसानी से समझ सकते हैं। अच्छा, एक चीज, एक सवाल हमारी तरफ से है कि योगा में जो है वो ताली बहुत जबरदस्त होता है, ये ताली का क्या राज है?
देखिए, आजकल भागदौड़ की ज़िंदगी में हमारे चिकित्सक लोग जो एक्यूप्रेशर के माध्यम से चिकित्सा कर रहे हैं, तो लोग वहाँ तक नहीं पहुँच पाता है। दूर दराज इलाके में, चाहे वो गरीब हो चाहे अमीर हो, उसमें आप कोशिश भी करिएगा तो लोग वहाँ नहीं पहुँच पाते हैं। वैसे यह एक्यूप्रेशर चिकित्सा जो था, यह चिकित्सा हमारे भारत वर्ष का then है, इसलिए कि उस समय मालिश की प्रथा बहुत अच्छी थी और उसमें मालिश लोग करते थे, सूर्य के पहले मालिश करके स्नान करते थे। आजकल सूर्य के सामने मालिश कर ही नहीं रहा है, तो उनके अंदर में जो घुटनों का दर्द है, कमर का दर्द है, एरी का दर्द है, वो सब बढ़ते जा रहा। मैं तो आपको बाबुल जी कहूंगा कि मैं तो सुबह सुबह रोज मालिश करता हूं अपने आप को, और ये मालिश कर किया हुआ ये शरीर है, मैंने कोई अलग से कुछ लगाता नहीं, और मैंने मालिश करता हूं और सूरज की रोशनी को मैंने प्राप्त करता हूं और विटामिन डी डायरेक्ट मैं लेता हूं। और मैंने ये कोट जो आप देख रही है, तो केवल आप हमको बुलाए कि कोट में आइए तो मैं आ गया, लेकिन मैंने कोट बहुत कम पहनता हूं और मैंने योग के माध्यम से लोगों का चिकित्सा करता हूं और उसमें सुबह सुबह तेल मालिश करके और लोगों को चाहिए कि रोजाना विटामिन डी प्राप्त करें।
क्या बात है।
आप जानते होंगे कि बाबुल जी, GS news के माध्यम से मैं बोल रहा हूं कि आप जो देख रहे होंगे कि भजन जो होता है, जो भजन में लोग तालियां मारते हैं, और चाहे वह किसी भी मत का संप्रदाय का, मत समाज का व्यक्ति हो, चाहे वह क्या बोलते हैं आपको सत्संग के माध्यम से हो, चाहे वह जय महादेव के माध्यम से हो, चा, चाहे वह किसी भी मत का हो, मैं मत के बारे में नहीं बोलूंगा।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैं यही कहूंगा कि यदि वह नाल के साथ, हारमोनियम के साथ और इस ताली को भजन के रूप में ले, तो ये ये जो आप भजन आप देख रहे हैं, मान लिया जाए मैं आपको एक भजन नॉर्मल एक लाइन बताता हूं, कहते हैं ओम कहने से तर जाएगा तेरा जीवन संवर जाएगा, यानी ओम कहने से तर जाएगा, ओम कहने से तर जाएगा तेरा जीवन संवर जाएगा, तेरा जीवन संवर जाएगा, ओम कहने से तर जाएगा, ओम कहने से तर जाएगा। मैंने बाबुल जी ये कहूंगा कि यदि ये तालियां प्रतिदिन हर व्यक्ति, चाहे वह गरीब हो चाहे अमीर हो चाहे सुदूर इलाके से हो, वो लगातार पांच मिनट खाली भजन कर ले तो मैं कहता हूं कि एक्यूप्रेशर चिकित्सा की जरूरत ही नहीं है। ये आसान है, बहुत ही आसान है। केवल ताली मार ले, लोग घर में एक घंटा आधा घंटा भजन कर ले, इससे बढ़िया कोई दवाई नहीं हो सकता।
क्या बात है, लाजवाब और लाजवाब, आपका अंदाज लाजवाब है। अच्छा, एक सवाल जो लगातार लोग पूछते जा रहे हैं, मैं बताते चलूं कि हम लोग नौगछिया में ही बहुतों को लग रहा है कि सर आप कहाँ हैं, कहाँ से ये लाइव है। तो मैं बता दूं कि मैं नौगछिया के इलाहाबाद बैंक के सामने स्थित पतंजलि का जो केंद्र है यहाँ, वहीं मैं हूँ। और आज हमारे साथ योग गुरु है चंद्रिका प्रसाद जी और ये लाइव इंटरव्यू चल रहा है। बाद में मैं इनका नंबर और सब लिख रहे हैं कि नंबर लिखे, मैं पूरी डिटेल पूरी जानकारी ये खुद से बता देंगे। अभी लगातार सवाल आते जा रहा है, इसीलिए हम ध्यान जो है हमारा सवालों पर है, उसके बाद हम लोग इस पर भी चर्चा करेंगे और सब लगातार। चलिए एक चीज और, हमारे साथ एक जुड़े हैं ललन झा। ललन झा जी को मैं बताते चलूं कि ललन झा का चूंकि यह अभी रिजल्ट नहीं आया है, लेकिन मैं बीस लाइव इंटरव्यू में भी बता दूं कि लाइव एपिसोड पांच, हमारा जो लाइव इंटरव्यू का पांचवां एपिसोड था जो बीते रविवार को था, उसमें जो परफॉर्मर ऑफ the viewer बने हैं, performer of the live interview हैं, उनका रिवॉर्ड जो है वो ललन झा के नाम से जाता है। डॉक्टर साहब ने स्पेशली इंटरव्यू समाप्त होने के बाद उनके प्रश्न को, उन्होंने जो प्रश्न पूछा था कि कैसी कैसी व्यवस्थाएं हैं, उस पर उन्होंने काफी विस्तार रूप से जवाब दिया था। तो उसके बाद डॉक्टर साहब ने ही उनका नाम का चयन किया है। तो ललन जी आपको बहुत बहुत बधाई, हमारी टीम जल्द ही आपसे संपर्क करेगी और आपको उपहार प्रदान किया जाएगा। तो इसकी मैं जानकारी आप लोगों के बीच दे दूं। और साथ ही लगातार जो कमेंट आ रहे हैं कि सर आप कहां से रहते हो, प्रितेश लिखते हैं, मोबाइल नंबर बताएं, सौरभ कुमार सौरभ ठाकुर लिखते हैं, कान दर्द के उपचार, बिल्कुल हम एक तरफ से लगातार हैं। मनोज मंडल हैं, इन्होंने सबसे पहले तो बधाई शुभकामनाएं दिया है दोनों को और लिखा है कि लंग्स को स्वस्थ रखने के लिए आदरणीय चंद्रिका बाबू कुछ आसान टिप्स बताएं।
बहुत ही सुंदर आसान टिप्स है मनोज भाई। सबसे पहले आप अनुलोम विलोम प्रतिदिन आधा घंटा जरूर करें। बाएं नासिका से लें और दाहिने नासिका से छोड़ें।
जी।
यदि आप मेरे साथ लाइफ में जुड़े हुए हैं तो हमारे साथ कर सकते हैं। आप लंबी गहरी श्वास के साथ अढ़ाई सेकंड लें और बिना रुके अढ़ाई सेकंड छोड़ें। ये मूलभूत दवाई है अनुलोम विलोम प्राणायाम, साथ में गोधन अर्क, चार चम्मच दवा, चार चम्मच पानी। आप सुबह और शाम खाली पेट लें। लंच के लिए अद्भुत चिकित्सा।
क्या बात है। आ, लगातार पिछले बार के तो ये परफॉर्मर ऑफ the interview थे, इनका फिर से सवाल है। ये दिल्ली से हैं ललन झा और काफी एक्टिव हमारे पाठक हैं। यूट्यूब सॉरी फेसबुक ने भी शेयरर में इनका नाम डाल दिया है। वरुण, इन्होंने लिखा है कि वरुण जी वैद्य जी को नौगछिया में योग के प्रचार में किन किन मुश्किलों का सामना करना पड़ा? इनका सवाल बिल्कुल ही अजीब तरीका से, ऐसा लगता है कि जैसे वो दिल्ली में नहीं, वो दिल्ली में बैठे हुए हैं, लगता ही नहीं है कि दिल्ली में है। हालांकि हमारी टीम उन्हें जानती नहीं है, हम लोग भी नहीं जानते हैं, लेकिन उनका जो है सवाल बहुत ही जबरदस्त रहता है। ललन झा जी, आप जैसे पाठकों को हम नौगछिया से सलाम करते हैं कि आप लोगों के ही बदौलत हम लोग नेशनल लेवल पर हैं। ये बहुत ही अच्छा उन्होंने लिखा है कि आप जो है प्रचार में किन किन मुश्किलों का आपने सामना किया है।
देखिए हमारे GS news भाई बाबुल जी, मैंने आपको कहूंगा कि मैंने संघर्ष बहुत किया इस क्षेत्र में। मैंने जब व्यक्ति को उठाने जाता था तो व्यक्ति हमसे उठता नहीं था और मैंने कहता था भाई एक माइक लगा दो, मैं एक चौकी लगा दो, एक बांस बल्ली लगा दो, तो वो सीधा बोलते थे कि जाओ जाओ तुम्हारे जैसे बहुत योगी आ गया और चला गया। लेकिन मैंने उनका पीछा नहीं छोड़ा। मैंने कहा कि मुझे खुद खटना पड़ेगा तो मैं खटूंगा। मैंने खुद अपने कंधे पे बांस लाया, मैंने अपने से चौकी लोगों के साथ उठाया और उठाने के बाद लोगों को उठने से पहले मैंने अपना ये पतंजलि का जो ये स्वामी जी के सामने जो हम बैठे हुए हैं, इनके शरीर को धारण किया और धारण करके उस पर बैठा। जब मैंने योग सिखाया तो सबसे पहली बार मेरे योग में मात्र दस व्यक्ति ही आया था और मैंने जब लगातार इसको शुरू किया तो आज ही नहीं, मुझे उस दिन की याद हो रहा है कि दो हज़ार नौ में हमने दो हज़ार नहीं कभी चार हज़ार की संख्या में मैंने से योग को परचम लहराया और खुद मेहनत किया और संघर्ष किया और आज इस क्षेत्र में योग का पूर्ण योगदान पतंजलि के रूप से परम पूज्य स्वामी जी का पूर्ण आशीर्वाद है।
क्या बात है। अच्छा एक चीज बताइए, मैं एक सवाल हमारा था कि हमारे टीम के लोगों का भी था कि उनका एकाग्रता कभी-कभी गड़बड़ा जाता है, मतलब, मतलब स्थिर नहीं रह पाता है, वो एक साथ दो चार जगहों पर देते हैं। टीम ने हमारा जो प्रश्न चयन किया उसमें एक सवाल दिया है कि मतलब टीम के लोग जो वैसे लोग जिनका कार्य रात्रि को ही है होना, जैसे देख लीजिए कि मान लीजिए जो न्यूज लाइन के लोग हैं तो उनका दिन में तो काम अलग लोग करते हैं, रात का काम अलग लोग करते हैं। जैसे मेडिकल सर्विस वाले लोग हैं जो अस्पतालों में रहते हैं, जिनकी नाइट ड्यूटी है, यानी कि वो ट्वेंटी फोर बाई सेवन है, नाइट में किसी न किसी को रहना है, यानी कार्य करना ही करना है, तो उन लोगों के लिए उनके सफल जीवन का मूल मंत्र क्या होगा?
देखिए, उनके लिए सबसे सफल जीवन जीने के लिए मैं तो कहूंगा जब आपकी नींद पूरी हो जाए और नींद पूरी होने के बाद नित्य क्रिया करके कम से कम पांच मिनट भी यदि आप योग की विधा को अपने जीवन में अपना लें और खास कर ये कपालभाति।
तो मैं कहूंगा कि आप तारो ताजा रहेंगे और काम करने में आपको आनंद आएगा। जब फुर्सत मिले, खाना खाने के ठीक चार घंटा के बाद भी जब आपको पांच मिनट भी फिर समय दोबारा मिल जाए तो आप पांच मिनट कपालभाति कर लें। यदि चौबीस घंटा में थोड़ा थोड़ा इस जगह मिलने पर भी पांच पांच मिनट बीच बीच में कर लें तो हम चाहते हैं कि आम पब्लिक से भी आप अच्छे रहेंगे। और जहां तक न्यूज का सवाल है और एकाग्रता के रूप में आप आगे बढ़ेंगे, यह हमारा पूर्ण विश्वास है।
क्या बात है, लाजवाब तरीके से जवाब दे रहे हैं आज हमारे साथ लाइव इंटरव्यू में। अच्छा, एक चीज और हम कहेंगे, आप मतलब हम आपके साथ कुछ खट्टी मीठी यादें भी आपका मतलब लोग हमारे पाठकों के बीच, क्योंकि पाठक हमारे जुड़े हुए हैं बिल्कुल, जो लाइव में आपको सुन रहे हैं, देख रहे हैं, सवालों के भी जवाब दे रहे हैं हर तरह। अच्छा, एक चीज बताइए चंद्रिका जी कि आपका बचपन कैसा बीता, मतलब बचपन वाला समय कैसा था? कभी आपको याद आता होगा आपके दोस्त मित्र, वो समय, वो मेला, वो ठेला और
अच्छा अच्छा, बहुत बहुत अच्छा आपने सवाल किया।
जी जी
मुझे आप बचपन अवस्था में ले गए और बचपन अवस्था को देख करके मैं बहुत प्रसन्न होता हूँ।
बिल्कुल।
मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जब मैं अपने बचपन में अपना जीवन तो समझते हैं कि पाँच साल दस साल के बाद ही जीवन आगे बढ़ता है, माँ बाप के पास जीवन बिताया जाता है। मैं एक छोटे घर घराना का विद्यार्थी हूँ, यानी समझिए कि मैं एक किसान का पुत्र हूँ, जो आप जानते होंगे कि मैं छोटा गांव का रहने वाला ही हूँ जिसका नाम भवानीपुर पड़ता है। और उस भवानीपुर में रह करके मैंने अपने जीवन को बिताया और वहाँ से मुझे बहुत सारा कहानी को देखना पड़ा। मैंने अपनी पढ़ाई को खासकर नवगछिया हाई स्कूल में जब मैंने अपनी पढ़ाई किया तो उस समय मुझे बहुत सारे लड़के ने खैनी खाने का आदत, खासकर सिगरेट पीने का आदत, ये सब जबरदस्ती हमको नीचे लिटा देता था और कहता था कि इसको पिलाओ, इसको खिलाओ।
क्या बात, क्या बात,
लेकिन मैंने कहा कि तुम कुछ भी करो भाई, लेकिन मैं इस सिगरेट, बीड़ी, दारू, गांजा, भांग के चक्कर में नहीं रहूंगा। और मैं ना रहा, मैंने नौगछिया क्षेत्र को छोड़ करके और वारसलीगंज नवादा मैंने यहाँ से चल दिया और मैंने अपने घर को भी छोड़ दिया, बाबूजी से आशीर्वाद लिया। मैंने बहुत संघर्ष जीवन में, मैं आपको ये बताना चाहूँगा बाबुल जी, GS NEWS के माध्यम से, कि मैंने जब एक पैसे की खोज में चला कि मुझको पढ़ना है, तो मैंने एक व्यक्ति के साथ जुड़ गया जिसमें कि एक खलासी का भी रोल हमने किया और खलासी के साथ साथ मैंने होटल में साफ करने का भी हमने काम किया। और वहाँ से निकलने के बाद मैंने आगे जा कर के बहुत अच्छे इंसान हमको मिला और मिलने के बाद मुझको उन्होंने पढ़ाया लिखाया और पढ़ाने लिखाने के बाद मुझको यहाँ तक पहुँचाया।
कमेंट कर
जब मैं घर की स्थिति को देखा तब मैंने कहा कि इससे बढ़कर नौकरी सबसे पहले जरूरी है। मैंने पतंजलि तो बाद में आया, मैंने भारतीय सेना चिकित्सा मैंने अपना इन किया। वहाँ भी मुझे काफ़ी कठिनाई हुआ और उस कठिनाई को झेलते हुए मैंने समाज के हित में परिवार के हित में मैंने सबको संघर्ष करके साथ अपने भाई को भी सर्विस दिलवाया, अपने बहनों को भी सर्विस दिलवाया और आज समाज के बीच में रह करके पूर्ण रूप से योग की विधा को गांव गांव तक फैला रहे हैं। मैं बच्चों को यही कहूंगा कि आप अपने जीवन को यदि अच्छा बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले दूर संगति, यानी कहा जाता है कि बुरी संगति को आप छोड़ दें और अच्छे संगति से जुड़ें। जिस तरह बाबुल जी GS news के साथ हमारे जुड़े हुए हैं, तो मैं कहूंगा कि बच्चों को खासकर बुरी संगति से दूर रखें, उसका लाइफ पक्का आगे बढ़ेगा, क्योंकि मैं अपने जीवन में इसको झेला है।
सवाल, मेरे सवाल का उत्तर नहीं मिला, लेकिन मैं चूंकि इन्होंने चर्चा कर दी, मैं बता दूं आपको कि हम लोग एक कार्यक्रम लेकर आ रहे हैं बहुत जल्दी, हमारी टीम जनवरी में शुरुआत करी है, जिसका नाम है नौटंकी। तो बहुत सारे हमारे जो पाठक हैं उनका फोन आता है, मैसेज आते हैं कि ये नौटंकी क्या है। तो मैं चूंकि यह लाइव कार्यक्रम चल रहा है और सभी लोग देख रहे हैं, मैं आपको जानकारी दे दूं कि ये एक आर्ट का है। एक अगर आपका बच्चा, उसमें उसके बैनर में ही लिखा हुआ है कि अगर आपका बच्चा भी है ड्रामेबाज तो बनाइए उसकी वीडियो, भेजिए और पाइए एक आकर्षक उपहार। यानी अगर आपके बच्चे में कोई आ, कला है, कोई बच्चा भी, एक एक मैडम का कॉल आया हुआ था, वो मैडम हैदराबाद की हैं और हैदराबाद से उन्होंने कॉल किया था कि सर हमारे बच्चे को भी आपके इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करना है, मकसद हमारा जीतने का नहीं है, मतलब है कि हमारे बच्चे का परफॉर्मेंस भी लोगों तक पहुंचे। तो उसमें हमने पूछा कि मैडम अगर ऐसी बात है तो बताएं कि बच्चा आपका क्या, मतलब कुछ अलग से ट्रेनिंग लिया, बोला ट्रेनिंग नहीं किया है, हमारा बच्चा हनुमान जबरदस्त बनता है। तो मुझे बहुत ही आश्चर्य लग रहा है कि उन्होंने कहा कि हमारे बच्चे में ऐसा आर्ट है, कला है कि वह 12 से 13 तरह से सिर्फ हनुमान तैयार होता है।
वाह, बहुत बहुत धन्यवाद। आपने नौटंकी के बारे में जहां तक सवाल किया है और और
नहीं नहीं, ये नौटंकी कार्यक्रम आ रहा है तो बच्चों, बच्चे तो तैयार हो रहे हैं एकदम कि हमको ये बनना है, हमको वो बनना है, हमको ये करके दिखाना है। तो आपका जो बचपन था, हमारा सवाल ये है, आपके बचपन का वो समय, वो कुछ मित्र अभी भी होंगे जो लाइव इंटरव्यू में आपको देख रहे होंगे कि आप जो है वो आपका जो वो बचपन समय था, कैसे कपड़े पहनते थे, कैसे मेला घूमने के लिए जाते थे, कुश्ती देखते थे, वो थोड़ा सा एक याद।
अच्छा,
जी
देखिए, ये सवाल बहुत अच्छा सवाल है। मैंने जब बचपनावस्था बहुत ही सुंदर ढंग से बिताया हूँ और बाबूजी हमको कहते थे कि तुम कहाँ जा रहे हो, तो हम बोलते थे कि मेला देखने जा रहा हूँ। तो मेला देखने के चक्कर में पैसा मांगता था, दस रुपया की दे दीजिए, हमको मिठाई खाना है। लेकिन पिताजी हमको दस रुपया के तो जगह पर पाँच ही रुपया देते थे। पाँच रुपया उसमें बहुत महत्व था, पाँच रुपया देते थे। लेकिन उस पाँच रुपया को मैंने क्या करता था, मैंने कुछ मेला में जाकर खाता नहीं था और मैंने उस पैसे को पाँच रुपया रख लेता था और उस पाँच रुपये से मैंने कॉफ़ी खरीदता था और कॉफ़ी खरीद करके मैंने पढ़ता था। लेकिन जहाँ तक अभी आपने सवाल किया है कि नौटंकी के माध्यम से नौटंकी एक व्यवस्था बना जा रहा है कि बच्चे कहते हैं
कार्यक्रम का नाम है नौटंकी।
जी
आ, मैं हनुमान बन के दिखाऊंगा, मैं ये भगवान बन के दिखाऊंगा।
जी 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 जी
इससे भी लोगों के अंदर एक जागरूकता फैलेगा। उससे क्या होगा कि बच्चे के अंदर एक उत्साह बढ़ेगा कि मैं भी एक बजरंग बली बन के दिखा, मैं भी बजरंग बली जैसा चरित्रवान बनना चाहता हूं, मैं भी परम पूज्य स्वामी रामदेव जी महाराज जैसा एक महान व्यक्ति बनना चाहता हूं। तो उसमें परम पूज्य स्वामी जी महाराज के विषय में आप बोल सकते हैं, हमारे स्वामी अगमानंद महाराज हैं, उनके विषय में आप बच्चों को ला सकते हैं।
जी बिल्कुल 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 बिल्कुल।
आप हमारे महापुरुष बड़े बड़े हैं, भगत सिंह हैं, आपका खुदर खुदीराम बोस हैं, चंद्रशेखर आजाद हैं, डॉक्टर अब्दुल कलाम हैं और बहुत वीर वीरांगनाएं हैं जो कि उनके रूप में यदि यह व्यवस्था के तहत यदि बच्चे और बच्चियां आए तो हम उनका स्वागत करते हैं।
क्या बात है, लाजवाब। और इसी बीच एक अभिनव कुमार महतो है, लिखते हैं ऐसे ही GS news हमारे फॉलोवर को कुछ स्वास्थ्य के बारे में जानकारी देते रहिए, सदा आप लोगों का आभारी बना रहूंगा। देखिए GS news हमारे इंडिया के नंबर वन न्यूज चैनल के साथ के न्यूज चैनल बन के ही रहेगा। बिल्कुल सलाम है आप लोगों की दुआ, और आप ही का ये चैनल है और आप ही का ये एपिसोड है। जब मैंने इसकी तैयारी की थी तो मैं लाइव इंटरव्यू के लिए मैं भी लाइव आया था और आप लोगों से पूछा था तो आपने कहा कि एक समय और एक दिन को तय कर दिया जाए। तो धन्यवाद आपको, शुक्रिया अभिनव कुमार महतो जी। आ, उसके बाद एक केसी मिश्रा लिखते हैं, सबसे पहले GS news को धन्यवाद देते हैं, यादाश्त बढ़ाने के लिए भी कोई योग है क्या?
बहुत ही सुंदर योग है अनुलोम विलोम। आपने आप इस इस लाइफ में आप जुड़े हुए हैं। मैं अभिनव जी से प्रार्थना करूंगा कि आप केसी मिश्रा जी कि अनुलोम विलोम आप प्रतिदिन कम से कम आधा घंटा जरूर करें।
केसी मिश्रा जी, जी।
बाएं नासिका से लें और बिना रुके दाहिने नासिका को बंद करते हुए बाएं नासिका से छोड़ें। और ये भ्रामरी जो आप देख रहे हैं ये बहुत ही सुंदर आधार शक्ति को बढ़ाने के लिए लंबी गहरी श्वास लें और भोमरा की तरह गुंजायमान करें। और ये भ्रामरी के साथ साथ आपने क्या देखा, अनुलोम विलोम। और एक बार ठाका जरूर मारे। ठाका मारने से क्या होता है कि आपके मस्तिष्क का जो ब्रेन का जो नस है, नाड़ियां बिल्कुल हिल जाएगा और लगेंगे प्रसन्न चित्त हो जाएंगे, आधार शक्ति भी अच्छा हो जाएगा, ब्रेन के नस का भी खुला हो जाएगा। और मेगावटी दो गोली सुबह, दो गोली शाम, सरसों अरिष्ट चार चम्मच दवा, चार चम्मच पानी खाना खाने के बाद लें, आपका आधार शक्ति बहुत ही अच्छा हो जाएगा। और आइए हम एक ठाका के रूप में आपको बता देते हैं कैसे ठाका मारना चाहिए। झूम के मस्ती से <laughs> और खूब हंसे। हम तो कहेंगे बाबुल जी भी हमारे साथ हंसिए तो <clears throat> इसमें आनंद है।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल। और सवाल इतने हैं जी, सवालों का जो बौछार है ना,
<clears throat> तो ये आधा शक्ति हंड्रेड परसेंट मैंने चिकित्सा देखा है कि मेगावटी और सरस्वता रिष्ट खाएं, अनुलोम विलोम करें और भ्रामरी करें, आपका रिजल्ट शत प्रतिशत मिलेगा।
क्या बात है। और लगातार जो है वो सवाल तो एकदम एक तरफ से चल रहा है आपके लिए। अच्छा, एक सोनी कुमारी है, लिखती हैं कि सर, डांस का भी कोई फायदा है योग में? अच्छा, एक चीज बताइए, हमने भी देखा है स्वामी जी को भी मंचों पर, कार्यक्रमों में भी जो है वो उछल कर एक दो करतब की तरह करते हैं, और आपको भी देखा है, आपको भी लोगों ने देखा है जो आपको फॉलो करते हैं। इसका क्या मतलब है ये मतलब?
देखिए, डांस का जहां तक सवाल है, स्वामी जी बोलते हैं कि हमारा योगिंग जोगिंग जो डांस के रूप में मैंने इसको उतारा है, यानी लोग मानते हैं डांस, लेकिन परम पूज्य स्वामी रामदेव जी महाराज ने इसको योगिंग जोगिंग को एक बहुत बड़ा रूप दिया है, जिससे ना उसका चर्बी बढ़ेगा, ना उसको गैस होगा, ना कब्ज होगा, ना घुटनों में दर्द होगा, ना एरी में दर्द होगा, ना जॉइंट में दर्द होगा। इसलिए डांस जो अभी है, लेकिन वह डांस एक अनुशासन के तौर पर होना चाहिए और चरित्र को अच्छा बना करके होना चाहिए, उसको गलत दृष्टि के रूप में लोगों को नहीं लेना चाहिए। डांस स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छा यह स्वामी जी का देन है, ताकि हम कहेंगे कि डांस के जगह पर यदि आप योगिंग जोगिंग पांच मिनट कर लें तो बहुत ही सुंदर चिकित्सा होगा।
क्या बात है, लाजवाब। और एक है रविंद्र कश्यप, ये लिखते हैं कोई ऊंचा सुनता है तो उसे ठीक करने के लिए भी कोई उपाय है?
हाँ, हमारे पास पतंजलि में सबसे बहुत ही अच्छी दवा है, उसका नाम है सारिदादि वटी और चंद्र प्रभावटी शिलाजित रसायन। खाना खाने के बाद दो दो गोली लें और कान में कायाकल्प तेल को डालें, आपका जो ऊंचा आवाज सुनाई पड़ रहा है वो धीरे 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 आपका ठीक हो जाएगा। लेकिन अनुलोम विलोम अनिवार्य, ये आपके लिए बहुत ही। और कर्ण पीड़ांतक प्राणायाम, ये पांच से दस मिनट करेंगे, आपको पूर्ण लाभ होगा।
अच्छा, इसमें क्या विधि होता है? ये जो ये अंतिम बार जो किए, ये किस तरह से ये विधि क्या है?
ये विधि है, जैसे दाहिने हाथ को दोनों नासिका पर रखें, ऐसे रखने के बाद दोनों अंदर के गाल को फुलावें। जैसे मैंने हथेली लिया, दोनों नासिका से, नासिका को मैंने अपने हथेली, दाहिने हथेली से पकड़ा। अब श्वास हमको लेंगे, पहले बंद कर दिए और गले गाल को फुलाए। ये बहुत ही अद्भुत चिकित्सा है, इसका नाम है कर्ण पीड़ांतक प्राणायाम। और इस चिकित्सा को करने से और शिलाजित रसायन और चंद्रप्रभावटी और सारिदादि वटी या कायाकल्प तेल लेने से और कान का रोग पूर्ण रूप से ठीक होता है।
अच्छा, चलिए अब चंद्रिका जी कुछ सवाल हमारे भी हैं, लगातार पाठकों के तो आते जा रहे हैं लगातार, कि आपने अभी तक कितने रोगी को ठीक किया होगा अपने योगा से?
अभी हमने योग से करीब नहीं कुछ तो आज 16 साल के दौरान यदि नॉर्मल एवरेज रखा जाए तो योग शिविर के माध्यम से तो हमने 60-70 हजार नहीं लाखों लाखों व्यक्ति को ठीक किया है।
क्या बात है, शानदार। अच्छा, एक चीज और था, जैसे कि मान लीजिए अभी एक सवाल हमारी टीम की ओर से तैयार किया गया है, लोगों को कैसे पता चले कि उसे बीपी हो गया है? एक बहुत बड़ी समस्या है कि कैसे पता चले कि बीपी हो गया है और बीपी के रोगी को कैसे रहना चाहिए, कैसे वो ठीक हों।
देखिए, आज की समस्या जो बीपी का रोग है वह मूल कारण है आपका तनाव। कहते हैं तनाव एवं नकारात्मकता ही सभी रोगों का मूल कारण है। और आज हर मनुष्य, चाहे वह हम ही क्यों ना हो, लेकिन हम तो परम पूज्य स्वामी जी के साथ जीता हूं रात दिन सुबह शाम, तो हम प्रसन्न रहते हैं। लेकिन बीपी की रोगी यानी बीपी का रोगी बहुत ही ज्यादा अपने क्षेत्र में है। मैंने सभी भाइयों बहनों से कहूंगा कि आप सबसे मूल में तनाव से मुक्त होइए और तनाव को मुक्त करने के लिए मूल में आपका योग ही है और योग से ही आपका तनाव मुक्त हो सकता है। साथ में आप यदि अंग्रेजी दवा ले रहे हैं तो उस अंग्रेजी दवा को धीरे धीरे आप चलाते रहें, लेकिन उनके जगह पर मुक्तावटी खाली पेट दो दो गोली चबाकर सुसुम जल के साथ लें और दो गोली सुबह दो गोली शाम। यदि आपका बीपी 160 से ऊपर हो तो दो गोली का इस्तेमाल करें, यदि 150 से नीचे हो तो एक गोली का इस्तेमाल करें। और उसके साथ साथ यदि हृदय से कोई संबंधित हो तो थोड़ी सी हृदय अमृतवटी एक गोली सुबह लें, एक गोली शाम लें। और ज़्यादा ब्लॉकेज थोड़ा हो रहा है तो आप उसको दो दो गोली सुबह शाम कर लें। साथ में अर्जुनारिष्ट और पुनर्नवारिष्ट, ये चार चार चम्मच दवा, चार चार चम्मच पानी खाना खाने के बदले, और अनुलोम विलोम आधा घंटा करें। और बीपी की दवाई आपका तीन से छह महीना में हंड्रेड परसेंट बंद कर दूंगा। हमने योग के माध्यम से बीपी को शत प्रतिशत ठीक किया। अभी तो स्वामी जी ने रिसर्च के माध्यम से कह दिया कि बीपी कोई रोग नहीं है, बीपी एक तनाव का रोग है। इसलिए अपने क्षेत्र में बीपी के रोगियों को, भाइयों का आह्वान करता हूं कि आपके पास चाहे वो बच्चे हो, बूढ़े हो, जितना भी बीपी का रोगी है, आप जरूर संपर्क करें। अपने क्षेत्र में भी योग का शिविर लगावें, हम निःशुल्क शिविर देते हैं, उसके माध्यम से पूरे गांव को स्वस्थ करेंगे और फ्री में करेंगे।
क्या बात है। और मैं एक बताते चलूं कि महज 10 मिनट का लाइव इंटरव्यू हमारा शेष है, इसलिए अगर आपके मन में सवाल है या कोई समस्या के बारे में आप समाधान चाहते हैं तो जल्दी से फटाफट जो है वीडियो में के कमेंट बॉक्स में लिख दें या फिर हमें फोन करें। और मैं आप सबों से एक, मैं एक जानकारी दे दूं कि वीडियो को शेयर जरूर कर दें ताकि आपके अपने लोगों तक यह वीडियो पहुंचे और वो भी सवाल पूछकर या सवाल को सुनकर और उसके उत्तर को जानकर, उसके समाधान को जानकर लाभ उठा सके। एक सवाल है कि जिनको 30 साल से शुगर है, मधुमेह की बीमारी है और वो लगातार दवाई खा रहे हैं, उनके लिए क्या उपचार है या कैसे करें?
बहुत ही बहुत धन्यवाद बाबुल जी, GS news. मैंने आपको कहूंगा कि मधुमेह रोगी के लिए तो मैंने संकल्प लिया है और इस क्षेत्र में ही नहीं, पूरे भारतवर्ष में परम पूज्य स्वामी जी ने जो व्यवस्था बनाई है उस व्यवस्था के तहत पूरे भारतवर्ष को स्वस्थ करने का जिम्मा परम पूज्य स्वामी जी ने लिया है। लेकिन मैंने नौगछिया अनुमंडल के क्षेत्र में मैंने पूरी वादा के साथ करता हूं कि मधुमेह मुक्त के लिए आप हमारे पास जरूर आवें या GS news चैनल के पास पहुंचें, उनसे नंबर लें। आप हमारे पास आकर के मधुमेह रोगी, चाहे वो तीस साल हो, बीस साल हो, चाहे बाईस साल हो, चाहे दस साल हो, चाहे पांच साल हो, मैंने उनका रोग पक्का ठीक करूंगा। उसके लिए मुझे थोड़ा समय चाहिए। मैंने कुछ दवाई आपको बता देता हूं। सबसे पहले मधुनाशिनी वटी, गिलोय धन वटी, नीम धन वटी, गौधन अर्क, खाली पेट दो दो गोली सुबह शाम खाली पेट चबा करके लें। गौधन अर्क चार चम्मच दवा, चार चम्मच पानी लें और खाना खाने के बाद चंद्र प्रभावटी शिलाजीत रसायन लें और खासकर टमाटर का रस, खीरा का रस, तुलसी का रस, आपका जामुन का रस, सबको दो दो ग्राम मिला करके खाली पेट पिएं। और पतंजलि आरोग्य केंद्र नौगछिया में खासकर ये मधुमेह रोगी के लिए मैंने परम पूज्य स्वामी जी से कहा है कि मधुमेह रोगी अपने क्षेत्र में ज़्यादा, उसके लिए क्या किया जाए, तो उन्होंने कहा कि उनको दलिया जो मिक्स होता है आठ अनाज का, वो जरूर खिलावें और इस दवाई को खिलावें और कपालभाति और अनुलोम विलोम आधा घंटा जरूर करें। खासकर मंडूकासन आपको नहीं बता सकते अभी, लेकिन मंडूकासन लगातार आप दो से चार पांच मिनट करेंगे तो आपका मधुमेह रोग छुटकारा होगा और शत प्रतिशत होगा। और अंग्रेजी दवा जो आप खा रहे हैं वह धीरे धीरे आपका समाप्त होगा। मैं अंग्रेजी दवा का विरोध नहीं करता, अंग्रेजी दवा ये मस्ट है, emergency treatment as a English और खासकर एलोपैथ। जब तक हम आप एलोपैथ इमरजेंसी में नहीं उपाय करेंगे तब तक आयुर्वेद योग तुरंत काम नहीं कर सकता। इसलिए योग और आयुर्वेद के साथ साथ हम एलोपैथी को भी बढ़ावा देते हैं कि वह इमरजेंसी ट्रीटमेंट बिल्कुल अनिवार्य है। इसलिए जो इमरजेंसी ट्रीटमेंट आप करा रहे हैं उसको आप कराते रहें, साथ में योग और आयुर्वेद, आहार चिकित्सा, स्वदेशी चिकित्सा को अपनाएं ताकि मेरा देश भी मान हो और हमारा क्षेत्र मधुमेह रोग से मुक्त हो। मैं यही आपसे वादा करता हूं, भगवान से प्रार्थना करता हूं कि मधुमेह मुक्त रोग GS news चैनल खासकर बाबुल जी के माध्यम से पूरा समाप्त हो।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
धन्यवाद।
एक एक जो टॉप फैन हमारे रितेश कुमार बहुत ही आ, मतलब खुले विचार के हैं और खुलकर लिखते हैं। इन्होंने लिखा है कि कुछ ख्याल नहीं रहता है, कभी कभी ऐसा होता है कि ताला मार कर चाबी कहाँ रख देते हैं याद ही नहीं रहता है। ख्याल।
उम्र, उम्र क्या है उनका?
रितेश जी उम्र तो नहीं लिखे हैं, लगभग 25 से 30 के बीच होंगे वो लगभग।
हाँ, तो देखिए अभी आपको पता होना चाहिए बाबुल जी कि 18 से 26 वर्ष तक बच्चों को बिगड़ने का समय होता है।
और बच्चे यदि दूसरे लाइन में, हम आपको बता रहे हैं ना, उसका मूल कारण बता रहे हैं, बच्चे यदि अनुलोम विलोम और कपालभाति प्राणायाम लगातार कर लें और खासकर आपको मेघावटी खा लें तो 100% उनका यादाश्त जो कमजोर है, ख्याल जो कमजोर है, वो वापस लौट जाएगा।
मतलब ख्याल ही नहीं रहता, याद ही नहीं। जी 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 बिल्कुल जी जी
और अनुलोम विलोम तो मैं आपको बाबुल जी कहूंगा अनिवार्य है, अनुलोम विलोम बच्चों के लिए।
मतलब बिल्कुल बिल्कुल, आप अभी तक में लगभग 20-25 बार कर चुके हैं आज के लाइव इंटरव्यू में।
और ये ब्राह्मणी यादाश्त के लिए बहुत ही अद्भुत चिकित्सा बच्चों के लिए, खासकर युवाओं के लिए, पढ़ने वाले बच्चों के लिए। और खुश रहने के लिए बहुत जरूरी है, जब तक खुश नहीं रहेगा तब तक ये तनाव मुक्त नहीं होगा।
हंसना जी, क्या बात,
और ये यादाश्त शक्ति जो कमजोर है, खासकर एक व्यक्ति चार जगह पांच जगह दिमाग दौड़ाने से उसका यादाश्त शक्ति कमजोर होता है, लेकिन अनुलोम विलोम कपालभाति करने से हजार जगह दिमाग दौड़ाइए, हंड्रेड परसेंट ठीक होता है।
क्या बात है। और मुकेश कुमार यादव ने लिखा है कुछ भी, मैं रितेश कुमार के कमेंट जो थे, और रितेश कुमार लिखा शुगर बढ़ गया, अभी तुरंत हमने चर्चा की है शुगर से संबंधित। अभिनव कुमार महतो लिखते हैं कि सबसे पहले GS news को बहुत बहुत बधाई दे रहा हूं, शुक्रिया, और जब तक सांस ले रहेगी तब तक देता रहूंगा। हमारे प्रिय बाबुल भैया जी का न्यूज़ पर बोलने का जो स्टाइल है वो बहुत अच्छा लगता है, शुक्रिया, आप लोगों का हार्दिक आभार। ऐसा ही भगवान करे उनके जुबान पर चार चांद लग जाए, शुक्रिया, जय हिंद। और मैं अभिनव कुमार महतो जी को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। आप लोगों का प्यार है, पाठकों का ये चैनल ही आपका है, एपिसोड आपका है, इंटरव्यू आपका है। मैं बेसी से परफॉर्म कर रहा हूं और मैं बताते चलूं कि इस इंटरव्यू के लिए मैंने पहले भी कहा था कि इसमें कोई पैसा, पद या पावर की जरूरत नहीं है, ये आपका इंटरव्यू है, इसमें कोई भी आ सकते हैं। अगर आपके मन में आ रहा है कि इनको इंटरव्यू के लिए लाएं तो आप उनके नाम कमेंट बॉक्स में लिखें, या फिर आप हमें व्यक्तिगत रूप से फोन पर भी जानकारी दें, व्हाट्सएप पर जानकारी दें, हम प्रयास करेंगे कि उन्हें हम अपने लाइव इंटरव्यू में लेकर आएं। रितेश कुमार ने उन्नीस लिखा, हालांकि रितेश जी आपके प्रश्नों का आ, इन्होंने उत्तर दे दिया है और लगातार हम लोग चल रहे हैं। अच्छा, एक चीज, अब बहुत ही कम समय बचा हुआ है, महज पाँच से सात मिनट का समय बचा हुआ है लाइव इंटरव्यू में। एक बहुत बड़ा सवाल है, अभी तक आपने जितने भी बताए या जितने भी योग योगाचार्य जो योग गुरु होते हैं वो कहीं ना कहीं पतंजलि से ही जुड़कर बताते हैं कि पतंजलि से आप ये खरीद लें, उससे ये खरीद लें, उससे ये खरीद लें। तो पतंजलि कहीं ना कहीं तो अपना बाजार चला रही है, उनका सामान वो बेच रही है या जो भी कहें उसे हम लोग मोटे तौर पर, जिनके पास पैसा नहीं है, जो कि बिल्कुल गरीब तबके के हैं, जिनके पास दवाई खरीदने के पैसे नहीं है, वो कैसे ठीक होंगे?
बाबुल जी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपने किया है, प्रश्न किया, और मैं बहुत प्रसन्न हूं। ये पतंजलि बाजार नहीं है, पतंजलि व्यापार नहीं है, पतंजलि लोगों के स्वास्थ्य के लिए मूल रूप से अपनी योगदान दे रही है। ये जो मिलावट की बात चल रही है पूरे देश में, और उस मिलावट को ठीक करने के लिए पतंजलि आगे है और पतंजलि से लोगों का स्वास्थ्य ठीक हो रहा है। मैंने आपके प्रश्न को जवाब दे रहा हूं कि जहां गरीब हो और अमीर हो, जिनके पास पैसा नहीं हो, वो पतंजलि से दवा नहीं कर सकता तो क्या करेगा। मैंने आपको कहूंगा कि गांव घर में सारी औषधि उपलब्ध है।
जी।
जैसे मैंने आपको कहा कि गैस के
नहीं, एक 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 चीज मैं एक बीच में कहूंगा, एक मिनट। हमने अभी कोरोना काल में देखा कि गिलोय की जब चर्चा होने लगी तो शायद जो पेड़ वंचित स्थिति में रहता था, शायद कोई लोग उधर नहीं जाता था।
जी।
जब गिलोय का वो टूटना और कटना हुआ तो कई स्थानों पर लोगों ने पेड़ पर चढ़ चढ़ के उसके उसके तना भाग को लाया। गिलोय को तो लग, मुझे लगता है कि लगभग जंगल झाड़ से समाप्त कर दिया गया। जी।
कई कई लोगों ने तो गिलोय के रूप में कई रुपये, कई धन इठा गरीबों से भी, लेकिन आज परम पूज्य स्वामी जी ने कहा कि गिलोय एक ऐसी औषधि है पूरे हिंदुस्तान में, पूरे विश्व में, जिसको हम लोग कहते हैं गुरुजलत्ती। गुरुजलत्ती को आधा बित्ता इसको काटे और छोटा छोटा काट करके और उसको रात में मिट्टी के बर्तन में फूलने दे दें और मिट्टी के बर्तन फूलने पे दे करके और उसको सुबह उसको मथ दे और मथने के बाद उसको छान करके उस पानी को पिए। मैं बोलता हूं गरीब हो चाहे अमीर हो, चाहे एक रुपया भी पतंजलि को देने के लिए तैयार नहीं हो, लेकिन हंड्रेड परसेंट या गिलोय यानी गुरुलती अपने क्षेत्र के लिए रामबाण दवाई है। साथ में मैं ये बोलूंगा कि तुलसी हर घर में लगाना चाहिए और तुलसी के साथ साथ धृत कुमारी, जिनको लोग घी कुमार बोलते हैं गांव घर में, उस घी कुमार को घर में लगाए हर घर में। और तुलसी हुआ, घी कुमार हुआ, यानी धृत कुमारी उसको बोलते हैं जिसको एलोवेरा जूस बोलते हैं, और साथ में आपका गिलोय यानी गुरुजलती, ये तीन दवा बाबुल जी मैंने कहता हूं कि हर घर में लगा ले, कहीं पतंजलि में आने की जरूरत नहीं है। पतंजलि उसके लिए जो व्यक्ति उठ नहीं सकता, चल नहीं सकता, कर नहीं सकता, उसके लिए हम सेवा देने के लिए तैयार हैं। लेकिन आम पब्लिक के लिए ये गिलोय, धृत कुमारी और तुलसी का रस बिल्कुल ही शत प्रतिशत दवाई है। खासकर रोज लोग करे तो ठीक हो जाएगा। और ये चिकित्सा तो आम पब्लिक कर सकता है, इसके लिए तो कोई मना नहीं है।
जी। नहीं नहीं, बिल्कुल
तो आप यदि आपके पास और कोई प्रश्न है खासकर ये गरीबों के लिए, तो बताइए, मैं बोलूंगा।
नहीं, बिल्कुल नहीं, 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 और नहीं, नहीं, नहीं। एक जो सवाल है अभी बहुत कम समय महत्व कुछ मिनट बचे हुए हैं। टीपू सिंह लिखते हैं कि मैट्रिक इंटर के एग्जामिनेशन के, के बारे में दे किसी टीचर से शुक्रिया। और मेरी तरफ से सवाल है कि अभी जो परीक्षार्थी है बहुत ही ज़्यादा माइंड से वो परीक्षा को लेकर मैट्रिक इंटर के, और एक बड़ी समस्या हुई है कि लॉकडाउन में स्कूल कॉलेज बंद रहा तो ट्यूशन भी कंप्लीट बंद था, तो स्कूल बंद है और बहुत ज़्यादा वो लोग फ्रस्ट्रेशन में हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, भूल जाते हैं। यानी उनके लिए आप क्या टिप्स देना चाहेंगे जो विद्यार्थी हैं उनके लिए आपके अनुसार से कम शब्दों में कि क्या क्या टिप्स होना चाहिए जो पढ़ाई करें, याद भी रहे, उनको समझ में भी आए और वो प्रसन्नचित भी रहें।
मैं बाबुल जी, GS news Naugachia से मैं अनुरोध करता हूं कि जो मैं अभी बात रख रहा हूं या आप जो बात हमारे साथ रख रहे हैं कि सुबह से लेकर के सुबह तक जो दिनचर्या 24 घंटा का है, उस दिनचर्या के बारे में मैंने आम पब्लिक को बताने जा रहा हूं, चाहे वह युवा भाई हो, चाहे वृद्ध हमारे पिता हो, वृद्ध माता हो, चाहे हमारे कोई भी कर्मचारी हो, बड़े बड़े पदाधिकारी हों, सभी के लिए यह मैंने दिनचर्या बताने जा रहा हूं कि उनका याददाश्त कैसे ठीक होगा, उसका तनाव कैसे ठीक होगा। सबसे पहले साढ़े तीन बजे जग करके धरती माता को प्रणाम करते हुए, अपनी माँ पिता को स्पर्श, चरण स्पर्श करते हुए, गौ माता को प्रणाम करते हुए एक गिलास पानी फूक फूक करके पिए, चुकू मुकू बैठ करके, जो नहीं बैठ, गर्म पानी, और यदि वो नहीं बैठ सकता है तो कुर्सी पर भी आप पी सकते हैं, फूक फूक करके पीना।
मतलब ठंडा पानी या गर्म पानी? गर्म पानी,
पीने के बाद आप शौच जाएं, शौच आने के बाद हाथ धोएं, हाथ धोने के बाद मुंह धोएं, मुंह धोने के बाद स्नान कर लें, स्नान करने के बाद आप मूल रूप से योग को अपना लें, खासकर अनुलोम विलोम और कपालभाति और भ्रामरी। अपने जीवन में इसको नहीं कुछ तो दस, दस, दस मिनट कपालभाति, दस मिनट अनुलोम विलोम और कम से कम एक से बाईस बार भ्रामरी को अपना लें। और सुबह साढ़े सात बजे आप नाश्ते अंकुरित आहार कर लें, साढ़े बारह बजे भोजन कर लें। भोजन में दिन में दही का इस्तेमाल जरूर करें और रात में आप दही का इस्तेमाल ना करें। संध्या में साढ़े सात बजे रोटी दाल खाएं, प्रभु का गुण गाएं, इससे बढ़कर कोई दवा है नहीं। और ये जो बाजार के जो फूड खा रहे हैं आप, उसमें मिलावट की प्रक्रिया बहुत ज्यादा है। तो मैं बच्चों से अनुरोध करूंगा कि बाजार के चीज को कोशिश करें कि अपने घर में जा करके घर का शुद्ध भोजन करें और दिनचर्या को सही अपनाएं और सुबह से लेकर के 24 घंटा अपने दिनचर्या को इस्तेमाल करें। और 11 बजे के बाद जो 1 बजे के बीच में जो पढ़ाई होती है और उस पढ़ाई को कंट्रोल करके मैंने सुबह 9 बजे तक रात में सो जाऊं और सोने के बाद ठीक 3 बजे उठ जाएं और 3 बजे उठ के थोड़ा सा 10 मिनट 5 मिनट कपालभाति अनुलोम विलोम भ्रामरी मार लें। और सुबह की जो पढ़ाई होती है वह अद्भुत पढ़ाई होती है और उसमें कोई तनाव नहीं होता है। वह लड़का चाहे 100 विद्यार्थी में अकेला क्यों नहीं पढ़ रहा है और 100 साइड, लेकिन एक स्पेशल, यानी विद्यार्थियों के लिए अनुलोम विलोम कपालभाति प्राणायाम अनिवार्य है।
क्या बात है। और समय लगभग अब समाप्ति की ओर है। एक अमित कुमार सिंह ने सवाल पूछा था कि हार्ट रोगियों का शुरुआती में ही उनका जवाब मिला, उस पर सुजीत गुप्ता ने लिखा है कि अमित कुमार सिंह कच्ची घानी और सफोला गोल्ड। सुजीत जी, आपने जो है बाजारू तेल के बारे में चर्चा की है, आपने कमेंट किया है, हम आपका हृदय से आभार व्यक्त करते हैं कि आपने योगा के इस इंटरव्यू में अपनी बातों को रखा है। हालांकि योगाचार्य ने अपने ओर से बताया है कि घर में जो अगर आपका सरसों उपलब्ध हो तो उसे आप कोल्हू के यहाँ से तैयार करें और उसके बाद उसका उपयोग करें, या फिर आपको अगर वो संभव नहीं हो पा रहा है तो आप पतंजलि से खरीदें। इसके अलावा उन्होंने कुछ नहीं कहा है। और आपने जो लिखा है कि कच्ची घानी सफोला गोल्ड, इसके लिए आपको हम हृदय से धन्यवाद अलग से आपको हम विशेष रूप से धन्यवाद देते हैं। एक अब महज कुछ मिनट का ही शेष है। एक मैं आपसे एक जानकारी, लगातार जो कमेंट आ रहे हैं, Soni Kumari you are right sir, thank you Soni Kumari. Ritesh Kumar लिखते हैं कि GS news वरुण भैया और योगाचार्य चंद्रिका प्रसाद जी को धन्यवाद, शुक्रिया रितेश कुमार जी। और एक बस अंतिम का यह है, मतलब आप यहाँ के लोगों को क्या एक संदेशा देना चाहेंगे, यहाँ जो लगातार आपको लाइव में देख रहे हैं परिवार के सदस्य के रूप में, आप उन्हें क्या संदेशा देना चाहेंगे?
हम इस क्षेत्र के सभी भाई बहनों को समाज के हित के लिए मैंने एक संदेश देना चाहता हूं कि आपके क्षेत्र में पतंजलि आरोग्य केंद्र नौगछिया इलाहाबाद बैंक के सामने निःशुल्क सेवा के लिए, निःशुल्क परामर्श के लिए आप तीन बजे से लेकर के सात बजे हमसे आप संपर्क कर सकते हैं। और अपने गांव में अपने गांव में समाज के रोग को ठीक करने के लिए आप सुबह पाँच बजे से साढ़े सात बजे के लिए संपर्क कर सकते हैं। वह शिविर जो हमारा होगा वह निःशुल्क शिविर होगा और वह योग से रिलेटेड होगा और योग से पूरी रोग का समन होगा। हम 24 घंटा आपके लिए खड़ा हैं, आप जब पुकारेंगे तब चंद्रिका जी आपके साथ हैं। आइए करते हैं योग, रहते हैं प्रसन्न, इससे बढ़कर के तो कोई दवाई नहीं है।
क्या बात है, शुक्रिया। तो आज के इस लाइव इंटरव्यू में हमारे साथ योग गुरु चंद्रिका प्रसाद थे। और अब जाते जाते बताते चलें कि आज के इस लाइव इंटरव्यू में हमारे कैमरे के साथ हैं समझ झा और हमारे साथ सुधा सिंह हैं। और चूंकि यह लाइव इंटरव्यू जो है वो पहले से प्री प्लान्ड होता है और इसमें जो है सवाल बनाए पहले से तैयार रहते हैं, टीम द्वारा तैयार की जाती है। इसके साथ ही मैं आपको जानकारी दे दूं कि आज के कमेंट और आज के सवालों पर आधारित बाद में हमारे योग गुरु जो है एक किसी को performer of the live show में जो है चयनित करेंगे। चयन होने के बाद उनके नामों की घोषणा करेंगे, फिर उन्हें हम एक आकर्षक उपहार प्रदान करेंगे। इसके साथ ही मैं आपको बताते चलूं कि अगर आपके मन में किसी को इंटरव्यू में देखने का या उन्हें इंटरव्यू में बुलवाने का मन में कोई इच्छा हो, कोई एक सवाल हो, तो आप हमें व्यक्तिगत रूप से भी हमारे व्हाट्सएप नंबर संतानवे जीरो अंठानवे चौरानवे एक सौ चौरानवे पर दे सकते हैं, या फिर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हमारी टीम पूरा प्रयास करेगी, पूरी तरह से प्रयास करेगी कि अगला इंटरव्यू या इंटरव्यू में वो जरूर आए। तो आज के लिए इस संडे लाइव इंटरव्यू में योग गुरु चंद्रिका प्रसाद के साथ मैं वरुण बाबुल, और आप लोग इसी तरह हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। और योग में कहा यह है कि हंसिए और लोगों को हंसाइए, तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए आपका अपना न्यूज चैनल GS news.